अस्सलाम वालेकुम, this is Ayesha Jehanzeb and you are watching me on my official YouTube channel. अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, जैसे कि हमें यूट्यूब बता रहा है, तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल का बटन भी दबा लीजिए ताकि हम जब भी ऑनलाइन आएँ आपको पता लग जाए। आज जो हम बात करेंगे बेसिकली पिछले चार दिनों में एक ही चीज़ है जिसे बार बार हर चैनल पर भी बात की जा रही है, मेन स्ट्रीम मीडिया में भी और सोशल मीडिया पर भी एक ही बात का बार बार एक सवाल उठ रहा है और बड़ा ख़तरनाक सवाल है। इसी बात के ऊपर इंडिया में बाकायदा तौर पर एक कैंपेन चली है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, जहां पर उन्होंने मेन स्ट्रीम मीडिया पर ये और ट्विटर पर ये ट्रेंड चलाना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान में आर्मी और पुलिस आमने सामने आ गई और एक सिविल वॉर का जो है ना मौसम है, जिसके ऊपर फिर पाकिस्तानियों ने ढेरों ढेर मीम्स बनाई और आगे से फॉरवर्ड की। एनीवेज, हम उसके बारे में बात नहीं कर रहे। एक इम्पैक्ट है जो मैं व्लॉग के एंड पर आप लोगों से शेयर करूंगी। पहले हम ज़रा रोशनी डाल लें पिछले चार दिनों में जो एक बात चल रही है, IGSINDH का अगवा होना और CAPTAINSAFDAR की अरेस्ट। ऑल्दो कि उनकी बेल हो चुकी है, ऑल्दो कि IGSINDH साहब अपना जो दस दिन उन्होंने पंद्रह दिन छुट्टी पे जा एहतजाजन जाने का इरादा किया था उसे भी वो मुअख्खर कर चुके हैं, क्योंकि हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने उन्हें कॉल किया और उन्हें तसल्ली दी कि जो इंक्वायरी है वो की जाएगी। उनके साथ साथ जो साठ और पुलिस अफसरान थे जिन्होंने कहा कि अगर आप के साथ ये सलूक किया गया है तो हम एहतजाजन दस दिन की छुट्टी पे चले जाएंगे। अब आप ये देख लीजिए कि अगर साठ आला अफसरान, जिनमें एक आईजी, चार ए आई जीज़ और बेशतर बड़ी पोस्ट पर पुलिस अफसरान हैं, जब वो लोग सब छुट्टी चले जाएंगे तो सिंध में क्या सूरत हाल होगी। पहली बात तो ये, आज सेनेट में मुसद्दिक मलिक ने बड़ी अच्छी डिबेट का आगाज़ किया है। उन्होंने कुछ बड़े ही अहम सवालात उठाए हैं। उन्होंने बात की है आर्टिकल पंद्रह की, फ्लोर ऑफ द हाउस पर उन्होंने सवाल किया है कि आर्टिकल फिफ्टीन जो चादर और चार दीवारी की पामाली और उससे रिलेटेड है उसका क्या किया जाना चाहिए। फिर आर्टिकल सिक्सटीन के ऊपर उन्होंने बात की है कि जैसे आ, बाकी सबको इजाज़त है इज्तिमा करने की, बाकी पार्टीज़ को, तो जब पीडीएम की बात आती है तो तब वहाँ पर इतनी नैरो माइंडेडनेस क्यों है। फिर उन्होंने बात की आर्टिकल 25 की, जिसमें वो कहते हैं ऑल सिटीजन्स आर इक्वल, और उन्होंने बड़ा ही टंग इन चीक एक रिमार्क दिया कि but some are more equal. और मुझे जॉर्ज ऑरवेल की किताब एनिमल फार्म याद आ गई जिसमें all animals are equal but some are more equal. Obviously उन्हें उन्होंने उसी कहा उसी किताब का हवाला देते हुए ये बात की होगी। अब जो डिबेट शुरू हुई है वो एक नेशनल डिबेट है। इसमें सबसे बड़ा सवाल जो है, जब आज अवारी की CCTV FOOTAGE आई, वहाँ से डिबेट फुल स्विंग में आ गई, क्योंकि ये जो फुटेज आपको स्क्रीन पर नज़र आ रही है, आप देख सकते हैं कि उसमें CAPTAINSAFDAR को कमरे में से निकाला जा रहा है दरवाज़ा तोड़कर। जैसे कि MARYAMNAWAZ ने ऑलरेडी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था, एक एक चीज़ उनके जैसे उन्होंने बयान किया था उसी तरह है। छः बजकर आठ मिनट पर ये ऑपरेशन शुरू होता है, छियालीस मिनट ये ऑपरेशन रहता है और छः बजकर पचास मिनट पर CAPTAINSAFDAR अरेस्ट होते हैं and he leaves. Now the thing is, जो बात कुछ ये जो CCTV FOOTAGE है इसमें आपको पुलिस एहलकार जो है वो वाज़े तौर पर नज़र आ रहे हैं। उसमें आपको एक शख्स काले लिबास, सफ़ेद जॉगर और एक फ़ोन के साथ नज़र आ रहा है जो कॉन्स्टेंटली चल फिर रहा है लॉबी में और कभी वीडियो बना रहा है, कभी फ़ोन पे बात कर रहा है, यानी वो कॉन्स्टेंटली किसी से इंस्ट्रक्शंस ले रहा है। सबसे पहला सवाल जो कमेटी को उठाना चाहिए वो ये है कि ये शख्स कौन है। फिर ये जो पुलिस वाले हैं, जब इन्होंने नॉक करके MARYAMNAWAZ को इन्फॉर्म किया था कि वो गिरफ़्तार करने आए हैं और CAPTAINSAFDAR ने अंदर से जवाब दिया है बकौल MARYAMNAWAZ के कि उन्होंने कहा है कि मैं बाहर आ रहा हूँ, फिर दरवाज़ा तोड़ने की क्या ज़रूरत थी? क्या सवाल पहला उठता है, क्या अंदर से कोई मज़ाहमत की जा रही थी? फिफ्टींथ फ्लोर है ये अवारी का, ये कोई मजाक नहीं है, इससे नीचे एक एलिवेटर से ही आप जा सकते हैं। फायर एग्जिट भी जो है वो उसी साइड पर है जहां एलिवेटर है। तो मुझे समझ नहीं आ रही कि दरवाज़ा तोड़ने की आखिर क्या ज़रूरत थी, पहली बात। दूसरी बात ये कि ये जो शख्स है ये कौन है? ये वर्दी में मलबूस नहीं है, इसका मतलब है कि ये कोई किसी ऐसी या तो एजेंसी का बंदा है या किसी का गार्ड है पर्सनल जो रिस्पॉन्ड कर रहा है। कौन है ये शख्स जो इंस्ट्रक्शंस भी ले रहा है और वीडियो भी बना रहा है? दूसरी बात, अगर एफआईआर कटनी थी, वारंट जारी हो गए थे, जो कि जिस तरह से आईजी साहब से करवाया गया वो सब तो समझ में आता है। मुझे ये समझाया जाए या मेरी फॉर my better knowledge मुझे ये बताया जाए, जब CAPTAINSAFDAR आपके साथ आ, मतलब कोऑपरेशन से मामला चल रहे थे तो दरवाज़ा तोड़ने की ज़रूरत तो नहीं थी। अब ऑब्वियसली जब आप सुबह छः बजे किसी का दरवाज़ा तोड़ रहे हैं तो अग, अगला बंदा अंदर मतलब किस कंडीशन में है, स्लीप सूट उसने पहना हुआ है, आप उस पर इस तरह से धावा नहीं बोल सकते। प्लस ये एक होटल है और आप होटल का दरवाज़ा सुबह छः बजे तोड़ा जाता है, अंदर कोई एक कपल है जो कि चले आप उसे कोई हैसियत ना दें, वो आपके एक्स प्राइम मिनिस्टर की बेटी नहीं है, वो प्रेजेंटली पीडीएम का जलसा नहीं कर रही, आपके वो उनके जो हस्बैंड हैं वो एक्स आर्मी ऑफिसर नहीं है, कुछ भी नहीं है, वो एक आम दो शहरी हैं। क्या उनके ऊपर इस तरह धावा बोलना जायज़ था? ओके, मैं ये सवाल इधर ही छोड़ देती हूँ आपके लिए। आ जाएं आगे।
ऑपोजिशन क्यों समझती है कि ये सब कुछ जो हुआ है सिंध में, यानी KARACHI में स्पेसिफिकली MARYAMNAWAZ और CAPTAINSAFDAR के साथ, इसके पीछे हुकूमत का हाथ है। हुकूमत की तरफ से सिवाय, यानी हुकूमत की तरफ से चार पांच लोग तैनात कर दिए गए हैं इसके ऊपर आंसर करने के लिए और इस पे मड स्लिंगिंग करने के लिए। इसको प्राइम मिनिस्टर साहब को एड्रेस करना चाहिए था इस मैटर को, क्यों नहीं किया गया, ये सवाल सबके जहन में है। चार दिन हो गए हैं, IGSINDH अगवा होते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब की तरफ से एक लफ्ज़ नहीं आया अभी तक। आईजी एक से जो है एक प्रोविंस का थम होता है, वो पूरी प्रोविंस की सिक्योरिटी का जामिन होता है। हमने अपने आईजी के साथ क्या किया है, हमने उसको मतलब उसको इस हालत में छोड़ा है कि उसका हालत ज़ार ही कोई नहीं रह गई। अब वो किस मुंह से आके दोबारा अपने ऑफिस में बैठेगा? वो तो खुद दो नामालूम अफराद की मार है, उसे आएंगे, उठाएंगे, ले जाएंगे, उससे कुछ भी दस्तखत करवाएंगे और जो मर्जी कर लेंगे। Now the thing is, अच्छा आज शाहिद खाकान अब्बासी ने डायरेक्ट इल्ज़ाम, इस पूरे वकूए का इल्ज़ाम हुकूमत पे डाला है। आइए उनकी ज़रा सुन लीजिए वो क्या कह रहे हैं।
इतना बड़ा वाक़या हो जाने के बाद वज़ीर आज़म की तरफ से, वफाकी हुकूमत की तरफ से कोई भी ज़िम्मेदाराना बयान नहीं आया, बल्कि वो जलती पर तेल डालने की कोशिश हो रही है। और वहाँ ये वाक़या पेश आ जाना कोई मामूली बात नहीं है। इससे तो यूँ महसूस होता है कि जैसे वफाकी हुकूमत जानबूझकर सोचे समझे मंसूबे के तहत ऐसे हालात मुल्क में पैदा कर रही है जिससे इंतशार पैदा हो, जिससे क्यास पैदा हो, जिससे गैर यकीनी की कैफियत हो और सारा सिस्टम गैर मुस्तहकम हो जाए। पाकिस्तान के कौमी अदारों या इंस्टीट्यूशन के दरमियान कोई भी गलतफहमी या किसी किस्म का टकराव जो है वो पाकिस्तान के हक में नहीं है, वो पाकिस्तान की सालमियत के ख़िलाफ़ होगा। ये एक बड़ा बड़ी गैर ज़िम्मेदाराना बात है। यहाँ वज़ीर आज़म साहब को सामने आकर कौम को ये हकाइक बताने चाहिए थे, लेकिन वो तो छुप कर बैठ गए हैं, ला तल्लुक हो चुके हैं। वो कहते हैं मेरा तो उसके साथ कोई तल्लुक नहीं। तो अगर आपका तल्लुक नहीं है तो फिर आप कैसे इस मुल्क के वज़ीर आज़म?
अब अगर आप ऑपोजिशन की तरफ से इस मैटर को देखते हैं तो ये चीज़ बहुत दिल गिरफ्ता है। गवर्नमेंट की तरफ से एक दो सतरी स्टेटमेंट आ जानी चाहिए थी जो अब तक नहीं आई, जिसके लिए हम मुंतज़िर हैं। जो शाहिद खाकान अब्बासी इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि जो रेंजर्स हैं और आईएसआई है वो directly under command of the prime minister है। अगर पुलिस के साथ, पुलिस को यानी IGSINDH को अगवा करके ले जाया गया है सेक्टर कमांडर के घर और वहाँ दस्तखत करवा कर वारंट लिया गया है और साथ जाकर यानी सादा कपड़ों में यानी ब्लैक ड्रेस में एक शख्स इस तरह साथ है और वो दरवाजे तोड़वा रहे हैं, तो फिर मुझे ये बताएं कि मतलब वो उन्होंने भी यही सवाल किया और मैं भी यही सवाल कर रही हूँ कि फिर इसका मतलब ये कि ये ऑर्डर्स वाकई खान साहब की तरफ से जारी हुए हैं, क्योंकि आईएसआई और रेंजर्स जो हैं वो डायरेक्टली आंसरेबल हैं। तो अब असल पोल जो खुलेगी इस सारे मैटर की वो खुलेगी जो अभी आ, हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इंक्वायरी जो कमीशन बनाया है वो इसकी रिपोर्ट देगा और वो रिपोर्ट 10 दिन के अंदर अंदर आनी है। वो 10 दिन के अंदर क्यों आनी है उसकी भी वजह सुन लीजिए। जब ये सारा वाक़या हुआ और इस वाक़े के बाद IGSINDH के साथ साठ और लोगों ने 10 दिन के लिए छुट्टी पर जाने की दरखास्तें दे दी और नज़र आना शुरू हो गया कि अब तो ज़ाहिर है सिक्योरिटी का मामला तो चला जाएगा, ज़ाहिर है जो मेन पोस्ट पर बैठे लोग हैं वो चले गए तो पीछे सिक्योरिटी कौन करेगा, अभी तो उनकी सिक्योरिटी के लाले पड़े हुए हैं। लिहाजा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने very kind of him to have called IG साहब और उनको तसल्ली दिलाई कि कमीशन हम कर रहे हैं, इंक्वायरी करेंगे आपके साथ क्या हुआ है और आपको रिपोर्ट देंगे। उसके और मेरे ज़राए के मुताबिक रिपोर्ट कमीशन जो है उसकी इंक्वायरी शुरू हो चुकी है, लोगों से शहादतें ली जा रही हैं और दस दिन के अंदर अंदर जो हमारे चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है उनकी रिपोर्ट आ जाएगी। अब जो कमीशन हुकूमत ने बिठाया है उसका मुझे नहीं पता कि वो क्या अपनी फाइंडिंग्स देते हैं क्या नहीं देते, but I am actually looking forward for the report of COAS। उनसे पता चलेगा कि एक्चुअली हुआ क्या है। और क्योंकि अब CCTV FOOTAGE में एक एक पुलिस वाला जो वहाँ मौजूद था, plus this this man in black जो कि बड़ा मिस्टीरियस है, उसका भी पता चल रहा है। सो उसके ऊपर अब हम uh, मतलब रिलाई कर सकते हैं कि क्योंकि CCTV FOOTAGE आ गई है तो अब पता चल जाएगा ये लोग कौन है, इनसे भी इंक्वायरी होगी। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो ब्लैक गार्ब में जो कपड़ों में शख्स है ये खुद भी वीडियो बना रहा है। जिस दिन ये वीडियो सामने आएगी उस दिन और भी बहुत सारे पहलू आपके सामने आएंगे। बहरहाल नून लीग डायरेक्टली MARYAMNAWAZ के साथ सैंक्टिटी जो है वो कॉम्प्रोमाइज़ की गई है। IGSINDH को जानते बूझते अगवा किया गया है और उनसे ऐसा काम करवाया गया जो उनकी will and wish के ख़िलाफ़ था। डिबेट स्टार्ट हो चुकी है, देखते हैं कि आगे जाकर इसका कुलिया किधर को बैठता है, क्या पता चलता है। आपका इस बारे में क्या ख्याल है, क्या एनालिसिस है, आप क्या समझते हैं इस केस में किस तरह से आगे बढ़ना चाहिए? क्या जो कुछ MARYAMNAWAZ के साथ हुआ उसे इसी तरह छोड़ देना चाहिए या उसकी इंक्वायरी होनी चाहिए, या फिर अगर हुकूमत पे या इदारों पर इल्ज़ाम आ रहा है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, उसे आने देना चाहिए। हाँ, जो बात मैंने व्लॉग के शुरू में कही थी कि मैं एंड पर बताऊंगी, इंडिया में इस वक्त एक ट्रेंड चल रहा है और वो ये ट्रेंड बहुत आगे तक बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान में कुछ भी स्टेबल नहीं है। इसकी वजह क्या है, वो ये क्यों चाहते हैं, वो ये ट्रेंड्स क्यों निकाल रहे हैं बार बार? और ये जो फेक फुटेज चल रही है इंडिया के उसके ऊपर मीडिया, इंडियन मीडिया के ऊपर, जिससे वो शो करा रहे हैं कि KARACHI है और KARACHI में सिविल वॉर शुरू हो गई है और आर्मी और पुलिस आमने सामने आ गई है। ये सब क्यों हो रहा है? ये सब इसलिए हो रहा है क्योंकि हम हमें फैटफ में ग्रे लिस्ट में रहने की इजाज़त दे दी गई है। हम अभी ग्रे लिस्ट में हैं और अब हमने आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से अपना सफ़र वाइट लिस्ट की तरफ शुरू करना है। लेकिन अगर ऐसे ही मौके पर एक अनस्टेबल सूरत हाल दिखा दी जाती है पाकिस्तान की, जो कि वो अपने ट्रेंड सेट करने की कोशिश कर रहे हैं। और आपको ये मैं चलते चलते ये भी बता दूं कि इंडियन जो सोशल मीडिया है उसकी लॉबी हर जगह मौजूद है, हर जगह पर उनके बॉट्स भी हैं, उनके मीडिया हाउसेस भी हैं जो कि इन ट्रेंड्स को निकालने में और इन्हें ग्लोबल करने में, सपोर्ट करने में मतलब यद तूला रखते हैं। उनकी कुछ मतलब मिनट्स में ट्रेंडिंग पे आनी शुरू हो जाती है ये चीज़, और जो चीज़ ट्विटर की ट्रेंडिंग पर आती है वो जाहिर सी बात है वो वो बार बार उधर भी पॉप अप होती है। ये सब कुछ इसलिए किया जाता है कि माइंड सेट कर दिया जाए। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़, एक तो फैटफ है, दूसरा हमारे मुल्क में अब टूरिज्म बहुत आना शुरू होना था। जाहिर सी बात है हमारा tourism is expanding a lot और बाहर से भी बहुत लोग हैं जो इंटरेस्टेड हैं इस मुल्क डिस्कवर करने के लिए, देखने के लिए कि नॉर्दर्न एरियाज कैसे हैं। इतनी अनसर्टनटी दिखा दी जाए कि जो बाहर गोरा बैठा है उसके दिमाग में बात पेविस्त हो जाए कि Pakistan is not a safe place to go, लिहाजा वहाँ जाने का सोचा भी ना जाए, जो जाए इंडिया ही जाए, पाकिस्तान की तरफ तो कोई आए ही ना। ठीक है, ये सारे जो मामलात हैं इस पर आपका क्या ख्याल है? इंडियन मीडिया या सोशल मीडिया ये ट्रेंड्स क्यों निकाल रहा है, आप इस पर क्या समझते हैं? MARYAMNAWAZ के साथ जो हुआ KARACHI में वो ठीक हुआ, गलत हुआ, उसके ऊपर कार्रवाई कैसे होनी चाहिए? आगे चलकर प्राइम मिनिस्टर साहब को एक स्टेटमेंट, ऑफिशियल स्टेटमेंट, मैं समझती हूँ मेरी नाकिस राय है, एक स्टेटमेंट देनी पड़ेगी, ओन करना पड़ेगा। जैसे कल KARACHI में ब्लास्ट हुआ, खान साहब ने एक लफ्ज़ उसके बारे में नहीं कहा। अफ़गानिस्तान में एक भगदड़ में पाकिस्तानी वीज़ाज़ के ऊपर भगदड़ मची, उस पर उन्होंने अफसोस अफसोस जाहिर किया कि जी मैं ज़ख्मियों के बहुत वो हूँ, लेकिन I am not saying anything negative. Khan साहब ये मशवरा है आपके लिए कि हमें सबसे पहले पाकिस्तान को ओन करना होगा, पंजाब को, सिंध को, बलोचिस्तान को, जीबी को, केपीके को, कश्मीर को। ये पाकिस्तान है, इसे आप नहीं ओन करेंगे, आप हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं तो कौन करेगा? कोई बात बुरी लगी हो तो उसके लिए माजरत ख्वाह हूँ, ये मेरा तज्ज़िया है। आप खुलकर अपनी राय दे सकते हैं, कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा आप क्या सोचते हैं। बहुत मेहरबानी, शुक्रिया, थैंक यू।